आज फ्रांस में एक टेरिस्ट अटेक हुआ फ्रांस के नीस में और ये टेरिस्ट अटेक वर्ड हम यूज नहीं कर रहे हैं बलकि ये वर्ड यूज किये हैं वहां के मेर ने उन्होंने कहा है कि everything suggests it was a terrorist attack इसके अलावा मैं इस इंसिडेंट इस अटेक की कुछ बातें बता देती हूँ जिसमें कुल तीन लोगों की मौत हुई और एक लेडी की बेहेडिंग भी हुई यानि उसका सर काट दिया गया यह घटना हुई है Notre Dame Church की और वहां से यह निकला आरोपी और इसने और लोगों को भी खायल किया इसके बाद पुलिस ने उसे गिरफतार किया गोली मार कर लेकिन गिरफतारी के दौरान भी वह अल्लाहु अकबर कह रहा था इस प्रकार की घटना फ्रांस के पिछले कुछ दिनों में जो हो रहा है उसका ही एक सीक्वल है और इसलिए मेरे साथ है तुशार इस पर चर्चा करने के लिए तो आज जो अटेक हुआ वो आपको क्या लगता है उसके बारे में निश्था कही न कहीं यह कहना एक तरह से गलत भी है बट कहीं न कहीं एकस्पेक्टेट था ऐसा होना क्योंकि आप पिछले कुछ दिनों में देखें जो वहां के प्रेजिडेंट के स्टेटमेंट्स थे अगांस इसलामिक टेरिस्म स्पेशली आफ्ट आफ्ट वहां से एक पुरा रियक्शन एक सोचल रियक्शन उस पारेस बीहेड़ेंग की तरफ थे very important to understand that जो Macron कह रहे हैं काफी देर से उन्होंने कल राट भी tweet किया कि काफी controversies में आ गए हैं वो पर वह वो सब कुछ करेंगे which it takes to safeguard the people of France. I think today what happened in this church what happened in the city of Nice it is actually proving Macron right ये करने वाले ये चीज समझ नहीं रहे कि Macron जिस चीज के अगेंस्ट खड़े हो रहे हैं ये ऐसे attacks उस पूरे stand को validate कर रहा है दूसरी चीज ये church में होना खुद में ही बहुत बड़ी बात है church again हम भूले ना it's a place for worship it's not a place where terrorist attacks should happen तो एक terrorist angle तो है ही इसमें but एक religious angle भी आएगा कि क्या अब terrorist attacks church में होंगे क्या कलको terrorist attack temples में हो सकते हैं गुर्दवाराज में हो सकते हैं ऐसी discussions अब होंगी but right now अब एक ये action reaction का cycle शुरू हो गया है what we saw in Paris the beheading that happened was an action जो Macron ने उसके बाद किया जो Charlie Headgo के cartoons आए वापिस सामने लोगों ने share किये government buildings पे भी लगाए गए थे वो वो reaction था आज दुबारा उस reaction के against एक reaction है अब ये पूरा cycle शुरू हो गया है निश्था and I don't know ये कहां खतम होगा कैसे खतम होगा जी और ये जो आपने church वाली बात कही वो बहुत important है क्योंकि niece के mayor ने भी कहा था कि it's all about symbolism church क्यों choose किया गया क्योंकि वो कोई message देना चाहते थे शायद और इसलिए हम देख लेते हैं कि France में Samuel Petty की beheading के बाद क्या क्या हुआ है वहाँ पर जो हत्यारा था उसे तो मारा ही गया लेकिन सिर्फ यहीं तक नहीं रुके मैकरॉन उन्होंने verbal arguments तो रखी ही Islamic terror के खिलाफ लेकिन कुछ actions भी हुए जैसे extremists को expel करने का जो decision लिया गया 51 French Islamic जो वहाँ पर associations हैं उनको monitor करने का decision लिया गया जिस mosque से ये वाली बात फैली थी Samuel Petty के वीडियो फैलाए गये थे उसे बंद करने का decision लिया गया और ऐसे ही उस school में पढ़ने वाले student के father को भी arrest किया गया तो Macron ने सिर्फ एक individual को target करके वो शांत नहीं हुए शायद वो भी समझ रहे हैं कि कोई ideology है जिससे motivate होकर ये चीज हो रही है और इसलिए उन्होंने एक पूरा जो सब कुछ होता है जो structure होता है एक दूसरे से जुड़े हुए dots उनके उपर भी उन्होंने action लिया है तो क्या ऐसा ही हम आगे भी देख पाएंगे अनिश्टा बहुत जरूरी है ये जाना कई बार ये जो action होता है leaders का ये ये कहकर dismiss कर दिया जाता है कि अरे ये तो nationalist leader है जैसे जब भी प्रधान मंत्री नरेंदर मोदिया चीफ मिनिस्टर योगिया दित्यानाथ मैं example के तौर पर कह रहा हूँ they talk about curbing Islamic terrorism बहुत जल्दी कुछ media वाले कहते हैं अरे ये तो nationalist leaders है अरे ये तो Islamophobia encourage कर रहे हैं ये वो ये जानना बहुत जरूर है कि जो Macron है वो खुद बहुत left की और oriented है politically पर अब जो react कर रहे हैं वो जो वो action ले रहे है Islamic terrorism के against and I'm sure और भी announcements आएंगी अब तक कोई announcement आई नहीं है बट उनके end से और announcements भी आएंगी उन्होंने इस चीज़ को समझ लिया है कि ये knife attacks है, truck attacks है, जो stabbing होती रहती है और ये आज की चीज़ नहीं है यॉरोप में 2015 से शुरू हो चुका है ये एक individual action नहीं है, कही ना कहीं ये bigger racket है, radicalization पूरा चल रहा है, जिसके origins कहीं ना कहीं तो हैं अब ये आप इसको Islamic terrorism कह लिजी, आप इसलोग Islamic state के fighters कह लिजी, वो 42,000 fighters, जो 120 देशों से लडने गए था और कुछ वापस अपने देश में गए और radicalization अब शुरू कर दिया उन्होंने वापर, ये उनके ये वहां से origin कर रहा है, कहीं ना कहीं से तो इसके origins है, और ये origins अब यॉरोप में भी फैल चुके, तो Macron is going to be the first European leader, जो political correctness को बाहर पहंकेंगे, कचरे के डबे में डालेंगे, और सीधी बात करेंगे कि देखिए, ये एक problem है इसको tackle करना होगा, अब दूसरी बात आती है कि इसका सीधा प्रभाफ पड़ेगा immigration पे immigrants जो आ रहे हैं, Middle East से, क्योंकि Syria में हम देख रहे हैं the civil war has just been raging on और वहां से काफी immigrants आए हैं यॉरोप में पिछले 5-7 सालों में ध्यान इस बात का देना होगा कि immigrants से किसी को मनाई नहीं है, हमेशा हम ये बात कहते हैं कि immigration is not a problem, illegal immigration is a problem, but even if we talk about legal immigration, there needs to be a discussion now that जो immigrants यॉरोप में आए Middle East से ठीक है, उनका religion है, वो उसको follow करना चाहते हैं, बहुत बढ़िया European nations are a democracy और ऐसा होना चाहिए, but क्यों उन्हें तकलीफ होती है, when they are asked to follow the law of the land अगर France, या Germany, या कोई भी मैं किसी भी European देश की बात करूँ they are a free and open country, they are a democracy and they pride themselves in being one why do these immigrants want the countries they are being allowed into, to form to adopt their conservative narrative their conservative stance on religion and other principles, ये बात चीत होना बहुत जरूरी है, कि ऐसा नहीं हो सकता कि immigrants पहले तो दूसरे देश में जाएं, और फिर उसी देश में जाकर अपना राच चला, ये चलना अब गलत है, और I think अब ये discussion होगा क्योंकि मैंने वही बात कही, ये action reaction का cycle इतनी जल्दी खतम नहीं होगा, जी और ये जो immigrants की बात है, शायद इसी कारण से Europe में हमने scattered attacks देखे, और इंडिया या फिर South East Asia में organizations चलती हैं, जैसे terror modules चलते हैं, उनके attack होते हैं, लेकिन ये जो attacks हैं Europe के, जो scattered हैं, लेकिन फिर भी एक ideology है, जिससे ये पूरे आपस में connected हैं, और जो truck incident की बात आपने कही, वो इसी जगे पहुआ था, नीस में ही ये 2016 में ये truck attack किया गया था, जिसमें 86 लोग मरे थे, तो इस प्रकार से ये पूरा एक चीज है, और इसको counter करने के लिए, जो deterrence लाना है हमें, उसके लिए ये politically correctness छोड़नी पड़ेगी, जैसा कि आपने सही का, लेकिन यूरोप में अभी तक ऐसी मान सिकता नहीं थी, वहां के लोग अभी तक Islamic terrorism कुछ होता है, इस चीज को accept करने के लिए तयार नहीं थे, लेकिन अब ये जो एक नया चीज शुरू किया है Macron ने, वो अलग leaders कैसे follow करेंगे, देखे निश्टा, ये बहुत economic consequences देखे गए थे, उस देश में Sweden की बात करें, अगर वहां crime बहुत बढ़ गया है, immigration की वज़े से और ये हम नहीं कह रहे हैं, वहां का data कह रहे है we are just quoting the data, अगर लोग Google पर जाएं, and the Google Sweden crime rate, they'll see a swift increase in वहां के journalists, वहां के leaders खुद बोर रहे हैं, but what Macron is doing is, he's finally taking a stand, he's done with the political correctness, he wants to solve the problem, और इसमें कुछ गलत नहीं है, अगर कोई आतंग की problem को solve करना चाहता है, I don't think उस leader को question किया जाना चाहिए, हां कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि 2022 में France में elections हैं, तो Macron उससे पहले कुछ action लेते देखना चाहते हैं, but जो भी है an action needs to be taken, और बहुत जरूरी है, European nations Macron के साथ खड़े हो, स्वख चाहे वो United Kingdom हो, जाए Asians की बहुत बड़ी population है, चाहे वो Sweden भी हो, चाहे वो और Scandinavian countries हो, चाहे वो और European countries हो, they all need to come together and support Macron की problem किसी समुदाय से नहीं है, problem किसी religious group से नहीं है, किसी religion के लोगों से नहीं है, problem उस terrorism से है, जो कहता है कि आप love the land follow ना करें, जो कहता है कि you have to stop someone inside a church to make a point, जो कहता है कि teacher को behead करना किसी तरह का जिहाद है, problem यह है, problem वहां के लोग नहीं है, सारे immigrants नहीं है, इस चीज़ को समझना बहुत जरूरी है और सारे leaders को साथ आना पड़ेगा क्योंकि अकेले Macron कुछ नहीं कर पाएंगे of course यह कुछ दिन trend चलेगा कि India stands with France, France take action France ने काफी action लिया भी है they are not, you know, taking anything easy ना, उन्होंने अपने cartoons भी निकाल दिये, Charlie Hebdo के उन्होंने Turkey को भी काफी verbal attack किये बट सिर्फ वहाँ बात खतम नहीं होनी चाहिए there needs to be a long sustained conversation and conclusion कि इस terrorism की problem को nip कैसे करे because India has suffered for years and years and years क्या Europe में भी उतनी patience है यह सब जहलने की और उस दिन भी मैंने इस बार में चर्चा की थी इनिश्था एक पुरानी वीडियो में मैं तब भी यह का था कि यॉरप is solving a very historical problem in a very contemporary fashion और यही challenge उनके सामने है कि सदियो पुरानी problem जो और देशों में थी जो इंडिया कहता था हमारे यहां है पर पूरी दुनिया में कोई नहीं सुनता था अब उनके दरवाजे पर है अब उसे कैसे टाकल करेंगे तो यह देखना काफी यही मैं देखना चाहूँगा अगले कुछ महीनों में अगले कुछ सालों में जी और जो फ्रांस को support करने की बात है तो कल M.E.A. ने statement जारी कर दिया है और वहीं दूसरे जो कुछ Islamic countries है वहाँ से boycott French products की call भी हमें देखने को मिली मुझे ये world politics में contradiction लग रहा है कि चाइना में जो उगर Muslims के साथ हो रहा है उसके लिए कभी किसी ने boycott Chinese products नहीं कहा लेकिन फ्रांस को ये Islamic countries कुछ है जैसे टर्की और पाकिस्तान इसे spearhead कर रहा है वह फ्रांस को target कर रहा है ये एक contradiction दिखा मुझे पाकिस्तान की तो बाती मत कीजिए अमिन इमरान खान पर मुझे हसी आती है अगर आप सही पूछे तो अभी अभी नंदन की बात हुई वो वीडियो सामने आये जिसमें बताया गया है कि कैसे उनके foreign minister और कैसे वो सब काम पर रहते जब अभी नंदन की बात है खेर वो अलग topic है बट पाकिस्तान is dependent on China अगर आज हम economic sovereignty की बात करें पाकिस्तान का अपना कोई वजूद रहा ही नहीं है dependent on China dependent on CPAC और इमरान खान से पूछा गया था एक interview में कि चाइना में जो हो रहा है उस पर आपके क्या विचार हो बहुत अराम से कह दिया कि मुझे तो पता ही नहीं चाइना में क्या हो रहा है तो यह जो economic boycott की भी बात है फ्रांस को अगर वो कर भी दें पहली चीज़ तो काफी countries करी नहीं पाएंगे मैं बांगलादेश का एक example देता हूँ सबसे बड़ा power plant वहाँ पर France का है बांगलादेश में तो ऐसे किसी भी Islamic country का France को boycott करना आसान नहीं होगा but again the question that warrants is बांगलादेश हो या Pakistan हो कोई भी country हो why are they not saying कि terrorism की वज़े से खोकला हो चुका है and still he is writing to Mark Zuckerberg against the cartoons of Charlie Hedbo against the projection of Muslims after the Paris beheading he is not speaking against terrorism that is what really shocks me that even now some leaders want to stick to political correctness and it's just not about Turkey, Pakistan और बांगलादेश ये कुछ और देशों में भी देखा जाएगा no one really wants to solve the problem of terrorism and मेरे कोई इस question पूछना है कि इस problem को prolong करने से किसका फाइदा होता है so we just hope कि कुछ right directions में कुछ right steps लिये जाएं ताकि इस problem से हम cope up कर पाएं keep watching Swaraj